Morning all of you. चलिए हम लोगों ने पिछले वीडियो में क्लासिफिकेशन ऑफ फार्मिंग के बारे में देख लिए थे हम लोग। बेसिस ऑफ इनकम मतलब स्पेशलाइज फार्मिंग क्या होता है इसके बारे में हम लोग देख लिए थे पिछले वीडियो में पार्ट वन में। उसका एडवांटेज भी देख लिए थे। डाइवर्सिफाइड फार्मिंग क्या होता है इसको भी देख लिए थे, इसका भी एडवांटेज ये हो गया था सब। उसके बाद मिक्स्ड फार्मिंग क्या होता है ये भी देख लिए थे, है ना। मिक्स्ड फार्मिंग क्या होता है इसके बारे में डिटेल में आप लोग को पिछले वीडियो में मिल जाएगा, जस्ट पार्ट वन इसके जस्ट पहले अपलोड हुआ है, ठीक है। ये सब चीज़ हम लोगों ने देख लिया था। तो स्मॉल स्केल फार्मिंग के बारे में भी मैं थोड़ा कम ही बता पाया था, थोड़ा आ, समय की वो थी, इसके चलते थोड़ा जल्दीबाजी हो गया था इसमें। तो स्मॉल स्केल फार्मिंग जो होता है इसमें छोटे टुकड़े में क्रॉप्स एंड लाइव स्टॉक का बिना किसी एडवांस एडवांस एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी के उपयोग से उत्पादन है। इसमें साइज या भूमि की मात्रा बहुत छोटा होता है तथा इसमें परिवार के सदस्य भी अच्छा मैनेज करते हैं। स्मॉल स्केल फार्मिंग का मतलब इसका सीधा मतलब है क्षेत्र कम होना चाहिए, है ना। कम से कम क्षेत्र रहेगा तो परिवार के सदस्य लोग ही अच्छे से मैनेज कर पाएंगे उसको, है ना। बस वही चीज़ है। स्मॉल स्केल फार्मिंग का मतलब एरिया, एरिया को देखिए, स्केल ऑफ ऑपरेशन का मतलब एरिया। जब छोटे क्षेत्र में कोई भी फार्मिंग काम करेंगे तो वो सीमांत ही होगा, है ना, सीमांत होगा। तो उस कंडीशन में हम लोग इसको बोल सकते हैं स्मॉल स्केल फार्मिंग। वही जब क्षेत्र बड़ा हो जाएगा तो इस सिस्टम में जो होता है फार्म का साइज बहुत बड़ा हो जाता है, पशुओं की संख्या ज़्यादा होती है। आज इस प्रकार की फार्मिंग हेतु अधिक बड़े फ्लॉक और हेड की आवश्यकता होती है। मतलब ज़्यादा जानवरों का समूह हमारे पास क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए जानवरों की संख्या, है ना, तब हम लोग लार्ज स्केल फार्मिंग कर सकते हैं, ठीक है। अतः इसके लिए अधिक पूंजी लगता है, अधिक मजदूर लगते हैं तथा इसमें खतरा भी बहुत अधिक होता है, ठीक है। On the based of ownership, ठीक, तो क्या है on the based of ownership. Ownership का मतलब वो मालिकाना बोलते हैं उसको, क्या होता है मालिक, कितने लोग मालिक बनना चाहते हैं किसी भी फार्मिंग का, है ना। तो उसमें इंडिविजुअल, इंडिविजुअल फार्मिंग मतलब अकेले व्यक्ति का है ना, व्यक्तिगत है। क्या है, इस फार्मिंग में फार्मर अकेला ही सारा पूंजी लगाता है, पूरा पैसा खुद लगाएगा तथा प्राप्त लाभ को भी अकेला ही लेगा, ठीक है ना। संपूर्ण अधिकार उसी फार्मर का होगा, एक ही व्यक्ति का अधिकार होगा इसमें, ठीक है। इसके बाद लॉस होने पर भी ध्वनि उसी को, हानि, हानि ना, हानि उसी को, अगर घाटा होगा तो हानि उसका, लाभ होगा तो लाभ उसका, अकेले आदमी का तो बात है यहाँ पर, है ना। उसके बाद एक स्टेट फार्मिंग होता है। क्या होता है स्टेट फार्मिंग। इसमें फार्म क्रियाएं या तो अन्य यूनिवर्सिटी द्वारा या फिर स्टेट कोर्ट, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा संपन्न किए जाते हैं। इसमें सरप्रा सुपरविजन को वर्क फ्रॉम सुपरविजन को वर्क फ्रॉम मैनेजर करता है। इसमें रोजाना मजदूरों को बुलाया जाता है। सामान्यतः यह एक mechanised farm and unlimited resource वाला फार्मिंग होता है। मतलब ये जब बड़े मात्रा में हम लोग का कोई भी काम करेंगे तो उसमें तो मैनेजर होता है ना, कई लोग मिल के काम करते हैं, तो मजदूरों को बुलाया जाता है, उनको काम करवाया जाता है अलग से, उसको मैनेज करने के लिए एक मैनेजर की आवश्यकता होती है। इसमें कोई भी परिवार के लोग मिल के कार्य को पूरा नहीं कर सकते हैं, है ना, क्योंकि ज़्यादा लोगों की आवश्यकता होती है यहाँ पर, ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता होती है, ठीक है। एक होता है कलेक्टिव फार्मिंग। कलेक्टिव फार्मिंग में, कलेक्टिव फार्मिंग में आ, सोसाइटी के किसी भी सोसाइटी के किसी का व्यक्तिगत लैंड नहीं होता, मतलब किसी का एक ही व्यक्ति का वो प्लेस नहीं होगा, बल्कि इसमें संपूर्ण सोसाइटी के अधिकार होते हैं, है ना। जो अधिकार होगा उसमें पूरे सोसाइटी के लोगों का होगा। खाली भूमि को लेकर संपूर्ण सोसाइटी आपस में जुड़कर फार्मिंग करते हैं। खाली भूमि को लेकर सारे, मान लीजिए सोसाइटी में कहीं पर खाली भूमि पड़ा है, उसका कोई यूज नहीं हो रहा है, तो सारे लोग एग्री हो जाएंगे सोसाइटी के लोग और अपना काम स्टार्ट कर देंगे, तो उसको कलेक्टिव फार्मिंग बोलेंगे, ठीक ना। क्या हो जाएगा, collective farming. Farming cooperative farming भी थोड़ा सा मिलता जुलता है, जब कई फार्मर आपस में मिलकर आपसी लाभ के लिए फार्मिंग करते हैं तथा सामाजिक सामूहिक प्रयास फार्म को चलाते हैं, तो इस प्रकार के फार्मिंग को कोऑपरेटिव फार्मिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर particular in particular interested person को डेयरी चलाना है ना। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग क्या होता है, पार्टिकुलर इंटरेस्टेड पर्सन को डेयरी चलाना है, ठीक है। टॉपिक क्या है, concept of sociology. Concept of, अब हम लोग चलिए नया टॉपिक देखते हैं, है ना। ये उसके बारे में जो अभी तक मैंने जो बताया वो थोड़ा थोड़ा उसके बारे में पिछले वीडियो में भी बताया गया है, वहाँ से आप डिटेल देख सकते हैं। पार्ट वन जो बना है extension education का, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आज हम लोग देखते हैं क्या, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आज हम लोग का रहेगा क्या कि टॉपिक क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी को हिंदी में क्या बोलेंगे, समाजशास्त्र, है ना। तो समाजशास्त्र का कॉन्सेप्ट क्या है इसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले जानना होगा कि what is sociology, sociology क्या है। सोशियो, सोशियो एक लेटिन शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, है ना। सोशियो का एक लेटिन शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, कंपैरिजन और एसोसिएट, एसोसिएट है ना, कंपैरिजन या फिर एसोसिएट। दूसरा वर्ड लोगस है। सोशियो के बाद क्या है, लोगस। लोगस का ग्रीक शब्द है लोगस, है ना। लोगस क्या है, ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, स्टडी होता है, ठीक है। तो इसका मतलब सोसाइटी की साइंटिफिक स्टडी करना, सोसाइटी का साइंटिफिक स्टडी करना। सोशियोलॉजिस्ट अगस्ट कॉम्टे, अगस्ट कॉम्टे ये नाम है किसी का ना, अगस्ट, अगस्ट कॉम्टे ये क्या है, नाम है, सोशियोलॉजिस्ट हैं ये, को फादर ऑफ सोशियोलॉजी का जनक कहा जाता है। देखिए मतलब <laughs> जनक कहा जाता है, मतलब फादर ऑफ सोशियोलॉजी अगर हम लोग कहेंगे तो हमारे पास क्या है, मात्र एक ही आ, कहने के लिए है क्या, फादर ऑफ सोशियोलॉजी तो ऑगस्ट कॉम्टे, ये नाम जो है आपको याद रखना चाहिए ना। ऑगस्ट कॉम्टे क्या है, सोशियोलॉजिस्ट, फादर ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है। इसके बाद इनको देखो, सोशियोलॉजी का जनक कहा जाता है ऑगस्ट कॉम्टे को। तो सोसाइटी का अध्ययन किया जाता है जिसमें बहुत सारे समुदाय के लोग रहते हैं, बहुत सारे समुदाय के लोग रहते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, सोशियोलॉजी में, है ना। तो अब टाइप ऑफ सोशियोलॉजी देखो, सोशियोलॉजी का अलग अलग प्रकार है, रूरल सोशियोलॉजी और अर्बन सोशियोलॉजी, है ना। इसको हम लोग थोड़ा और चेंज करके बोलेंगे तो अर्बन, अर्बन सोसाइटी और रूरल सोसाइटी, मतलब ग्रामीण, ग्रामीण समाज और शहरी समाज, है ना। इस टाइप से इसको हम लोग बांट सकते हैं। तो रूरल सोशियोलॉजी जो होता है, रूरल सोशियोलॉजी ग्रामीण क्षेत्र में होता है जहाँ पर लोग एक सोसाइटी के रूप में रहते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए पॉपुलेशन, पॉपुलेशन धर्म, अलग-अलग जाति के लोग रहते हैं जहाँ पर सभी लोग एग्रीकल्चर एवं लाइव स्टॉक करते हैं। और इसे इंडिया में ए आर डेसियल ने अपने प्रकार, प्रकार से परिभाषित किए हैं। According to A R Desai, A R Desai के अनुसार सोशियोलॉजी, रूरल सोशियोलॉजी क्या है, तो rural sociology is the science of rural society, है ना। मतलब वो क्या बोलते हैं, according to A R Desai, A R Desai जो है वो साफ शब्दों में बोल देते हैं कि जो सोशियोलॉजी है वो क्या है, गांव का विज्ञान है, है ना। क्या है, गांव का विज्ञान है, साइंस ऑफ रूरल सोसाइटी, है ना। तो मतलब ग्रामीण समाज का क्या है, विज्ञान है सोशियोलॉजी, ठीक है। अदर वर्ड्स, दूसरे वर्ड में इसी को हम लोग क्या कह सकते हैं कि रूरल सोशियोलॉजी ग्रामीण जीवन की सभी घटनाओं का माध्यम है, है ना। रूरल सोशियोलॉजी ग्रामीण जीवन की सभी घटनाओं का अध्ययन है, है ना। रूरल सोशियोलॉजी ग्रामीण जीवन की सभी घटनाओं का अध्ययन है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक क्या बोलते हैं, करेक्ट कैरेक्टरिस्टिक मतलब चारित्रिक बोलेंगे इसको ना, चारित्रिक हिंदी में क्या बोलेंगे, चारित्रिक लक्षण, है ना। द रूरल सोसाइटी और रूरल सोशियोलॉजी मतलब ग्रामीण समाज का या ग्रामीण समाजशास्त्र का क्या लक्षण है, क्या विशेषता है। तो रूरल सोसाइटी की रिलेशन समझदारी ज़्यादा अच्छा होता है अर्बन सोसाइटी की अपेक्षा, है ना। ये देखो कितना अच्छा बात लिखा है यहाँ पर कि गांव के लोगों का जो होता है समझदारी शहर के लोगों की अपेक्षा ज़्यादा अच्छा होता है, है ना। Contact with nature, contact with nature मतलब आ, कॉन्टैक्ट विथ नेचर मतलब प्रकृति से संपर्क। देखिए कितना अच्छा बात यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि शहर के लोग रहते हैं का, शहर में रहते हैं तो लोग नेचर से उतना करीब नहीं रहते हैं जितना करीब गांव के लोग रहते हैं ना। तो ग्रामीण लोगों का जो लाइफ स्टाइल होता है वो ऑलरेडी प्रकृति पर निर्भर है। भाई शहर के लोग काम करते हैं कहाँ, घर के अंदर, ऑफिस के अंदर, शहर के अंदर, उनको ना ढंग का पेड़ पौधा देखने को मिल पाता है, ना तो खेत वगैरह मिल पाता है, है ना। अब ये गांव के लोग तो खेत में ही काम करते हैं, खुले वातावरण में, खुले मैदान में काम करते हैं, तो उनके लिए तो मतलब नेचर में अच्छा सपोर्ट रहता है ना, ठीक है। तो ग्रामीण लोगों का जीन्स उनकी ऑक्यूपेशनल रिक्वायरमेंट के कारण अधिकांश प्रकृति पर निर्भर करते हैं, निर्भर रहते हैं। यही कारण है कि एक रूरल सोसाइटी प्राकृतिक आपदाओं जैसे चक्रवात, साइक्लोन जो बोलते हैं, अरे वो आंधी नहीं आता है एक टाइप का घूमते हुए, है ना, गांव में तो उसको न जाने किस नाम से जानते हैं, विचित्र नाम से जानते हैं उसको। बाढ़ आ गया मान लीजिए, सूखा हो गया, तो ये शहरी समाज अर्बन सोसाइटी की तुलना में अधिक प्रभावित होते हैं। हाँ, लेकिन ये थोड़ा सा क्या होता है, बुरा प्रभाव भी पड़ता है नेचर का। अच्छा प्रभाव तो पड़ता है ठीक है, लेकिन थोड़ा सा बुरा प्रभाव भी पड़ता है, क्योंकि अगर ये सब आ गया, मान लीजिए बाढ़ आ गया, चक्रवात आ गया, सूखा हो गया, पानी नहीं बरसा, भाई गांव के लोग खेती बाड़ी पर आश्रित रहते हैं मैक्सिमम, है ना, तो खेती बाड़ी में आश्रित रहेंगे, पानी का नहीं बरसात नहीं हुआ, पानी नहीं गिरा तो उनका खेत बाड़ी सब सूख जाएगा, फसल खराब हो जाएगा, तो उस कंडीशन में इनको थोड़ा सा दिक्कत होता है, ठीक है। आइए देखते हैं ऑक्यूपेशन के बारे में, है ना। तो कृषि ग्रामीण समाज का मूलभूत व्यवसाय है, है ना। इस बात को मैं अभी ही बोला था कि खेती बाड़ी पर बहुत सारे लोग आश्रित रहते हैं। तो एनिमल हस्बेंड्री मतलब पशुपालन रूरल सोसाइटी की बैकबोन है। बैकबोन मतलब बैकबोन मतलब रीढ़ की हड्डी कह सकते हैं क्या हम लोग इसको, है ना। तो पशुपालन जो करते हैं, जानवरों का पालन जो करते हैं गांव के लोग, तो उनको बहुत सपोर्ट मिलता है इससे, है ना। खेती बाड़ी में आश्रित रहते हैं तो, है ना। एग्रीकल्चर और पशुपालन काफ़ी हद तक एक पारिवारिक व्यवसाय के रूप में संचालित होते हैं। एग्रीकल्चर और पशुपालन काफ़ी हद तक एक पारिवारिक व्यवसाय के रूप में संचालित होते हैं। फार्मर को आर्थिक स्थिरता प्रदान करने के लिए कृषि, पशुधन, प्रोडक्शन में विभिन्न चरण पाया गया है। फार्मर को आर्थिक स्थिरता प्रदान करने के लिए, है ना, फार्मर को आर्थिक स्थिरता प्रदान करने के लिए कृषि, पशुधन, प्रोडक्शन में विभिन्न चरण पाया गया है, है ना। क्या कहता है कि फार्मर को आर्थिक स्थिरता प्रदान करने के लिए कृषि पशुधन प्रोडक्शन में विभिन्न चरण पाया गया है। मतलब फार्मर का आर्थिक स्थिति ठीक करना है तो उनको खेती करना ही पड़ेगा, पशु का पालन करना ही पड़ेगा, है ना। यही सब उनके लिए मजबूती का ऑप्शन है। रूरल सोसाइटी को क्रॉप प्रोडक्शन के लिए लाइव स्टॉक और बैकयार्ड पोल्ट्री फार्मिंग एक अच्छा इकोनॉमिक बेस प्रोवाइड करता है, है ना। हाँ, गाँव है तो गाँव में वो लोग क्या कर सकते हैं, क्रॉप प्रोडक्शन मतलब उनके पास अगर ज़मीन है, जगह है, लैंड है खाली, तो उसमें वो लोग चारा उत्पादन कर सकते हैं, है ना, लाइव स्टॉक के लिए। बैकयार्ड पोल्ट्री फार्मिंग कर सकते हैं वो लोग, एकदम आसान रहता है। बैकयार्ड पोल्ट्री फार्म को मतलब घर में कहीं पर ऐसा जगह खाल-, फालतू पड़ा है वहाँ पर पोल्ट्री का पालन कर लेंगे एकदम आसानी से, है ना, घर के पिछवाड़े में कर सकते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर अर्बन सोसाइटी का ऑक्यूपेशन नहीं है, एग्रीकल्चर अर्बन सोसाइटी का ऑक्यूपेशन नहीं है, क्योंकि शहर के लोग खेती थोड़ी ना करते हैं, नहीं, बहुत कम, नहीं के बराबर, एकदम नगण्य कहिए, है ना। तो हम लोग बिल्कुल यही कहेंगे कि खेती बाड़ी का काम गांव के लोग ही करते हैं, है ना। तो सेकेंडरी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस सोर्स है, सेकेंडरी इकोनॉमिक सोर्स है। एग्रीकल्चर अर्बन सोसाइटी का ऑक्यूपेशन नहीं है, ये सेकेंडरी ऑक्यूपेशन इम्पोर्टेंस सोर्स है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब थोड़ा मोड़ा शहर के लोग खेती का काम करते भी हैं तो उनका मेन इनकम का सोर्स खेती बाड़ी नहीं होता है, एग्रीकल्चर उनका मेन नहीं होता है ना, पशुपालन उनका मेन सोर्स नहीं होता है, वो किसी और सोर्स के थ्रू उनका जीविकोपार्जन होते रहता है। हाँ, अगर उनके पास है व्यवस्था तो थोड़ा मोड़ा पशुपालन कर लेते हैं, थोड़ा मोड़ा आपका ये एग्रीकल्चर खेती बाड़ी का काम कर लेते हैं, ठीक है। साइज ऑफ कम्युनिटी, अब कम्युनिटी का साइज के बारे में अगर बात करेंगे तो रूरल कम्युनिटी अर्बन कम्युनिटी की तुलना में छोटे होते हैं, है ना। एग्रीकल्चर भूमि कृषि पद्धतियों के आधार पर साइज में अलग-अलग हो सकती है, है ना। साइज ऑफ कम्युनिटी, तो रूरल कम्युनिटी जो होता है मतलब ग्रामीण, अ, समुदाय, कम्युनिटी को क्या बोलेंगे, समुदाय। तो ग्रामीण समुदाय जो होता है शहरी समुदाय की तुलना में छोटे होते हैं, है ना। एग्रीकल्चर भूमि कृषि पद्धति के आधार पर साइज में अलग-अलग हो सकती हैं, है ना। खेती बाड़ी का काम करेंगे तो ये लोग अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है। डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, डेंसिटी का मतलब क्या होता है, डेंसिटी का मतलब घनत्व, है ना, पॉपुलेशन का घनत्व। तो रूरल कम्युनिटी में जनसंख्या घनत्व कम होता है, है ना। कम जनसंख्या घनत्व के कारण समुदाय के निवासियों में इंटीमेट रिलेशन है। एक गांव में हर कोई एक दूसरे को जानते हैं। मतलब क्या है कि गांव में होता है ना जो घर, चार ठो घर वहाँ पर, पाँच ठो घर वहाँ पर, दो ठो घर वहाँ पर, ऐसे होता है, खचाखच नहीं भरे रहते हैं ना गांव में। अब जब खचाखच शहर में भर रहते हैं तो जब इतना ज़्यादा भीड़ हो जाता है गांव में, इतने सॉरी शहर में इतना भीड़ हो जाता है शहर में कि शहर के लोग इतने आदमी ही हो जाते हैं कि एक दूसरे को पहचानना नहीं पहचान पाते हैं मतलब, है ना। लेकिन गाँव के लोग अगर दो किलोमीटर दूर में किसी एक आदमी का घर है तो उसको हर आदमी जानेगा, है ना, वो फलाने आदमी का घर वहाँ पर है, क्योंकि वहाँ पर और जानने के लिए कोई है ही नहीं तो क्या करेंगे, किसको जाने बताओ, एक ठो आदमी उसी को नहीं जानेंगे। तो इस टाइप से हम लोग कह सकते हैं कि जनसंख्या घनत्व गाँव में कम होता है और शहरों में जनसंख्या घनत्व ज़्यादा होता है। तो पहचान की अगर बात करेंगे तो गाँव के लोग अच्छे से एक दूसरे को पहचानते हैं, शहर के लोग तो आधा किलोमीटर के अंदर कोई है उनको नहीं जान पाएँगे, है ना। इतने सारे लोग हैं, कितने लोग को जानेंगे बताओ, एक आध दो ठो घर रहता तो वो लोग भी जान जाते, लेकिन शहर में खचाखच एकदम भर रहते हैं तो नहीं जानते हैं, ठीक। उसके बाद देखेंगे होमोजेनिटी ऑफ पॉपुलेशन। ग्रामीण समुदाय अधिकतर प्रकृति के समरूप हैं क्योंकि लोग कम या ज़्यादा सिमिलर कल्चर, है ना, कस्टम का अभ्यास करते हैं और एक दूसरे के साथ में एकजुट होते हैं, जो कि अधिकतर एग्रीकल्चर पशुपालन से जुड़े रहते हैं, है ना। तो ये हो जाएगा आपका पॉपुलेशन का मतलब उनका एकता बोल कहा जा रहा है, समुदाय में सारे लोग मिलजुल के काम, रीति रिवाज उनका अलग रहता है, उनका कल्चर अलग, सिमिलर कलर कल्चर। अभी शहर में एक ही जगह पर रहते हैं लेकिन उनका कल्चर अलग अलग हो जाता है ना, कोई कुछ करता है कोई कुछ, लेकिन गाँव के लोग सारे लोग मिलजुल के एक ही टाइप का काम करते हैं। तो अर्बन सोसाइटी के लोगों में बैक हेट्रोजीनस होते हैं और ये लोग कौन सा होते हैं, होमोजीनस। होमोजीनस और हेट्रोजीनस दोनों अलग अलग है ना, कार्य के विभिन्न स्तर के कारण, है ना, ठीक है। उसके बाद social social different and stratification stratification social different and stratification मतलब रूरल सोसाइटी में आ, उनके समरूप स्वभाव के कारण सामाजिक भेदभाव और स्तरीकरण कम पाई जाती है, है ना। मतलब क्या कहा जाए, इनका जो रहता है ना आ, सामाजिक भेदभाव जो होता है वो कम पाया जाता है, क्योंकि ये लोग एक ही टाइप के काम करते हैं ना, सारे लोग मिलजुल के क्या करते हैं, एक ही टाइप के काम करते हैं, एक दूसरे का कल्चर मैच करता है, तो भेदभाव गाँव में कम देखने को मिलता है रूरल एरिया में, और शहर में ज़्यादा होता है। उसके बाद सोशल इंटरेक्शन, सोशल इंटरेक्शन मतलब सामाजिक संबंध। रूरल लोगों का संपर्क जो होता है कम लोगों से ही होता है, रूरल लोगों का संपर्क कम लोगों से होता है, क्योंकि रूरल एरिया का घनत्व कम है, पॉपुलेशन कम होता है, तो कम आदमी रहेंगे तो कम लोगों से संपर्क होगा, है ना। लेकिन अगर शहर के लोग को बहुत ज़्यादा आदमी होते हैं वहाँ पर तो उनका संपर्क क्षेत्र ज़्यादा होता है, ठीक ना। हालाँकि एक दूसरे को पहचानने की बात करेंगे तो शहर के लोग कम लोगों को पहचान पाते हैं, है ना। पड़ोसी का चार पांच घर के बाद पूछेंगे कोई आदमी रहता है तो उसके बारे में नहीं बता पाएंगे लोग, लेकिन गांव के लोग बता देते हैं, है ना। उसके बाद स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, अब रहने का तरीका तो वही अर्बन लोग का तो स्टैंडर्ड ही अलग रहता है ना। तो अर्बन पीपल की तुलना में रूरल पीपल की जीवन जीने की जो शैली होती है नीच सॉरी कम होती है, मतलब निम्न स्तर की होती है। इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों को education institution, health health service, housing facility, घरेलू उपकरण और अन्य सुविधाओं को पर्याप्त मात्रा में प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। Extension teaching method, extension teaching method, ठीक है। What is what is teaching, अब एक्सटेंशन टीचिंग मेथड है ना, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से एकदम ध्यान से आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। What is teaching, teaching क्या है? टीचिंग एक ऐसा तरीका है जिसका उपयोग इंस्ट्रक्शन और लर्नर, इंस्ट्रक्टर, इंस्ट्रक्टर का मतलब जो सिखाने वाला होता है एक्सटेंशन टीचर, और लर्नर का मतलब जो सीखने वाला होता है, उसके बीच कम्युनिकेशन हो सके। ये हो गया आपका टीचिंग। यही तो टीचिंग है, मतलब क्या कि एक एक्सटेंशन टीचर जो ट्रेंड होता है वो अनजान लोगों को, मतलब जिनको आवश्यकता है extension education का, उनको कुछ सिखाता है, तो उनके बीच में जो कम्युनिकेशन होता है, बातचीत जो होता है, वही क्या है, एक्सटेंशन टीचिंग। उसके बाद एक्सटेंशन टीचिंग मेथड, अब विधि बहुत सारे विधि हैं एक्सटेंशन टीचिंग के, है ना। चलिए देखते हैं कौन कौन सा है। तो एक ऐसा तरीका है जिसमें एक्सटेंशन वर्कर, एक्सटेंशन वर्कर का मतलब ट्रेंड जो एक्सटेंशन टीचर होता है उसको बोलेंगे एक्सटेंशन वर्कर, अपने क्लाइंट, क्लाइंट से अपनी आइडिया को कम्युनिकेट करता है, अपने क्लाइंट से, क्लाइंट से मतलब जो आ, अपनी आइडिया को कम्युनिकेट करता है, मतलब जो क्लाइंट का मतलब क्या है कि जो लोग जिनको एक्सटेंशन टीचर की आवश्यकता, extension education की आवश्यकता है, वो लोग क्या हो गए, क्लाइंट हो गए, है ना। तो वो एक्सटेंशन टीचर जो होता है उनसे कम्युनिकेट करता है, अपने आइडिया को बताता है, क्योंकि वो ट्रेंड होता है ना, वो नया नया आइडियाज़ बता सकता है फार्मिंग के बारे में, एग्रीकल्चर के बारे में, है ना। चाहे पशुपालन होगा, पशुपालन में बहुत सारे आइडिया नया नया उसके पास होते हैं, क्योंकि वो ट्रेंड होता है, ठीक है। तो वो एक्सटेंशन का जिनको जो ज़रूरत होता है उनको वो बताते हैं, बताता है, कम्युनिकेट करता है, ठीक है। Function of extension teaching method, अब देखिए कि एक्सटेंशन टीचिंग मेथड कैसे कार्य करता है, ठीक है। इसमें लर्नर से कम्युनिकेट करने का मौका मिलता है, जिससे लर्नर देखकर, सुनकर या करके सीख सकता है। लर्नर का मतलब क्या है कि जिसको extension education दिया जा रहा है उसको क्या बोलेंगे, लर्नर। जो extension education को ग्रहण कर रहा है, जो सीख रहा है, उसको बोलेंगे लर्नर, मतलब सीखने वाला।
तो लर्नर जो होता है कम्युनिकेट करने का, लर्नर को अच्छा से, लर्नर से कम्युनिकेट करने का अच्छा मौका मिलता है एक्सटेंशन टीचर को, है ना, जिससे लेक्चर लर्नर देख कर सुन कर या करके सीख सकता है। अब वो एक्सटेंशन टीचर जो होता है वो कौन सा टॉपिक है उसमें करके सिखाना है कि लेक्चर के माध्यम से बताना है, सुनाना है, है ना, इन सब के हिसाब से वो किस दिखाना है। तो कई आइडिया होता है। बहुत सारा क्या होता है कि पोस्टर बैनर बनवा के ले जाते हैं, उससे भी दिखाया जाता है। को बहुत सारा ऐसा होता है कि दिखाने का कुछ अगर नहीं है तो उसको सुनाया जाता है, सुना के समझाया जाता है लेक्चर के माध्यम से, है ना। और अगर कुछ नया चीज़ कुछ करके दिखाना है तो करके भी दिखाते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका पैरा ट्रीटमेंट अगर करना है तो पैरा ट्रीटमेंट करेंगे तो उसको तो करके दिखाना पड़ेगा ना। केवल कापी किताब से, केवल लेक्चर से थोड़ी ना फार्मर समझ जाएगा। उसको करके दिखाएँगे क्या क्या चीज़ का आवश्यकता होगा, कितना पानी, कितना यूरिया, कितना पैरा, कितना क्या प्लास्टिक का कितना ज़रूरत है, सारा चीज़ उनको सिस्टमेटिक करके दिखाना पड़ेगा, है ना। उसके बाद वो लोग अपने जीवन में उतारेंगे, उसको करेंगे, ठीक है। तो दूसरा देखें क्या, इससे लर्नर को प्रेरणा मिलता है। लर्नर को क्या मिलता है? प्रेरणा। प्रेरणा मतलब सीख मिलता है, जिसमें लर्नर मेंटल और फिजिकल रूप से आ, कुछ करने को सोच सकता है, है ना। तो लर्नर को क्या मिलता है? प्रेरणा मिलता है। तो लर्नर मेंटल और फिजिकल रूप से कुछ करने को सोच सकता है। हाँ भाई, उसको कुछ करने के लिए अगर सिखा दिया जाए तो जागरूक हो जाएगा, है ना। और जागरूक हो जाएगा तो कुछ भी वो अपना काम करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। लर्नर को इसके द्वारा एक से अधिक तरीकों से सीखने के प्रोसेस को बताया जाता है, एक से अधिक तरीका बताया जाता है, है ना। जैसे कि attention learning, attention learning, desire और कॉन्विक्शन एक्शन और सेटिस्फिक्शन इत्यादि तरीके से सीखने को बताया जा सकता है, है ना। Classification of teaching method, classification of teaching method. अब हम ऊपर के हम लोग देखेंगे तीसरा नंबर में, तो इसका मतलब क्या है कि सेटिस्फेक्शन मतलब संतुष्टि, है ना। आप एक्सटेंशन टीचर बन के कहीं पहुंच गए, सपोज कीजिए आपने वो कुछ सिखाया, सामने वाला संतुष्ट है ही नहीं, है ना, तो आपका शिक्षा देने का कोई मतलब नहीं है। तो आपका जिम्मेदारी है कि उसको आप संतुष्ट करिए, है ना। जब तक वो संतुष्ट नहीं होगा तब तक वो आगे उस काम को आगे बढ़ाएगा ही नहीं, वो प्रेरित ही नहीं होगा, वो जागरूक ही नहीं होगा, वो कहेगा आप बकवास कर रहे हैं, है ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको सेटिस्फिक्शन करेगा करना पड़ेगा, उसको अलर्ट करना पड़ेगा कि आप अगर ये काम कर रहे हैं तो ऐसे ऐसे आपको करना पड़ेगा, ऐसा प्रॉब्लम आएगा, ऐसा चैलेंजेस आएगा। इन सभी बातों को आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा, है ना। लर्निंग डिज़ायर मतलब आप सिखा रहे हैं उसको, सीखना चाहता है कि नहीं, सारा चीज़ को उसके फ़ायदे के बारे में उसको थोड़ा सा लालच भी, हल्का सा लालच भी देना पड़ेगा उसको, मतलब फ़ायदे के लालच नहीं कहेंगे इसको, उसको जो आप बता रहे हैं उसके फ़ायदे के बारे में बताना पड़ेगा ताकि वो थोड़ा सा एक्साइटेड भी हो उस, उसको सीखने के लिए, है ना। चलिए इसके बाद देखेंगे classification of teaching method. Teaching method का क्लासिफिकेशन कैसे कैसे आप सिखा सकते हैं, है ना। तो बेस्ड ऑन द यूज, अब प्रयोग के आधार पर, उपयोग के आधार पर, तो individual contact, farmer, farm and home visit, है ना। अब इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट का मतलब हर व्यक्ति से आप संपर्क करिए, एक एक व्यक्ति को पर्सनली बताइए, है ना। उसके फार्म में जाइए, उसके घर में जाइए, है ना, पर्सनल उसको लेक्चर दीजिए और लेक्चर का फिर आपको रिजल्ट भी बताना पड़ेगा। Demonstration and office, office call, call करके भी बता सकते हैं, टेलीफोन के माध्यम से भी आप उसको, और ये टेलीफोन से नहीं वो करते हैं, लालच देने वाले फ़ोन नहीं आता है उसका, क्या बोलते हैं, क्या बोला जाए, ऑनलाइन फ्रॉड वाले नहीं कॉल करते हैं, एकदम लालच देते हैं कि आपको इतना रुपये होगा, वो होगा, मिलने वाला है, ये सब दुनियादारी, तो इस टाइप से। हालांकि वो लोग तो फ्रॉड वाले होते हैं, जो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ वो इसे सूटेबल नहीं बैठता है यहाँ पर, है ना, क्योंकि आपका जो आप उनको सही शिक्षा देना चाहते हैं तो आप कॉल के माध्यम से उनको बता सकते हैं कि आपका फार्म है तो आप अपने फार्म में इस चीज़ का यूज करेंगे, इस प्रोडक्ट का यूज करेंगे, इस तरीके को अपनाएंगे तो आपको फार्म में फ़ायदा होगा, है ना। तो इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट हो गया एक एक व्यक्ति से, उसके घर में जाके आप बता सकते हैं उनके फार्म के देख के कि आपके फार्म में ये कमी है, ये अच्छा है, इसको ऐसे कर लीजिए, इसको ऐसे करिए, ये सब बताएंगे, आइडिया नया नया, तो वो इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट हो जाएगा। उसके बाद ग्रुप, ग्रुप कॉन्टैक्ट में तो सारे लोगों को बुलाया जाता है एक ही जगह पर, है ना। अब बुलाना कहाँ पर है इसका डिसीजन तो उन्हीं के ऊपर छोड़ देना चाहिए तो ज़्यादा बेटर है ना। वो लोग कहाँ जाना पसंद करते हैं वहीं पर उनको बुलाया जाना चाहिए। Method of domestication, group discussion, है ना, all type of meeting, town and training, meeting town and training, tour and training, tour लिखा है ना, टूर एंड ट्रेनिंग। उसके बाद ड्रामा, ड्रामा का करके मतलब नाटक वगैरह के माध्यम से, Tom Tom com, Tom Tom computer multimedia, हाँ मतलब कंप्यूटर वगैरह का यूज करके, उसके बाद आपका कोई ड्रामा करके, नाटक, नुक्कड़ नाटक वगैरह दिखा करके इस टाइप से ग्रुप कांटेक्ट कर सकते हैं। लेक्चर भी दे सकते हैं बहुत सारे लोगों को, ग्रुप के लोगों को बैठा के, है ना, ठीक है। चलिए, तो ये ग्रुप कॉन्टैक्ट के बारे में आप समझ चुके होंगे, क्योंकि ग्रुप कॉन्टैक्ट में क्या है, सारे लोग जहाँ पर मिल जाएंगे वहीं पर मिलो, उनको सिखाओ। अब सिखाने का तरीका अलग-अलग है, ड्रामा करके सिखाइए आप, है ना, आप उनको कंप्यूटर मल्टीमीडिया का यूज करते हुए, प्रोजेक्टर का यूज करते हुए सिखा सकते हैं, है ना, अनेक तरीके हैं। आप सारे लोग को बैठा के लेक्चर दे सकते हैं, आप अपना लेक्चर के साथ कुछ बैनर पोस्टर ये सब भी यूज कर सकते हैं ग्रुप कॉन्टैक्ट में, ठीक है। उसके बाद मास कॉन्टैक्ट, तो प्रिंटेड मटेरियल, हाँ इसमें मास कॉन्टैक्ट होता है, इसमें क्या करेंगे, प्रिंटेड मटेरियल, मतलब देखिए ग्रुप कॉन्टैक्ट में संख्या मास कॉन्टैक्ट की अपेक्षा थोड़ा कम रहेगा, है ना। तो printed material, radio programme, TV programme, तो पशु मेला हो गया, रैली हो गया, लेक्चर हो गया, है ना, सर्कुलर लेक्चर, है ना, ईमेल, इंटरनेट, ये सबसे जो करेंगे तो मास कॉन्टैक्ट हो जाएगा। ये ये भी एक क्या है, extension education का क्या है, टाइप है, है ना। तो इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट हो गया, मतलब व्यक्तिगत संपर्क करके, ग्रुप कॉन्टैक्ट हो गया, ग्रुप कॉन्टैक्ट में ड्रामा वगैरह करके आप दिखा सकते हैं, है ना। कंप्यूटर मल्टीमीडिया का उपयोग आप कर सकते हैं, है ना। इसमें ग्रुप में डिस्कशन कर सकते हैं, सारे लोग बैठ के, अरे भाई कोई ज़रूरी थोड़ी है कि जो एक्सटेंशन टीचर है वही सारा काम कर देगा, बहुत सारा जानकारी तो उनको भी, गांव के लोगों को भी रहता है, तो उनसे भी और डिसाइड कर सकते हैं। तो संख्या रहेगा इसमें 20 से 25 पीपल होने चाहिए, है ना, 20 से 25 आदमी, ज़्यादा लोगों का यहाँ पर रहना नहीं है ना, 20 से 25 लोगों का ही ग्रुप कॉन्टैक्ट हो सकता है। अब मास कॉन्टैक्ट में संख्या ज़्यादा होता है, printed material, radio programme, TV programme, पशु मेला, रैली, ये सब के बारे में कॉन्टैक्ट किया जा सकता है। उसके बाद based on the form, form के आधार पर, तो राइट एंड फॉर्म जो होता है, printed material, personal letter, circular letter. Written form मतलब राइटन फॉर्म मतलब राइटन फॉर्म मतलब लिखित में, है ना। लिखित में हम लोग कैसे अब extension education दे सकते हैं, तो प्रिंटेड मटेरियल दे सकते हैं, पर्सनल लेटर बाकायदे लिख के हम लोग भेज सकते हैं। अगर सामने वाला पढ़ने में सक्षम है तब तो यूज करेंगे ना, लेकिन एक टाइप है ये भी, है ना, based on the form. Written method लिख के हम लोग दे सकते हैं, सर्कुलर लेटर, है ना, कुछ भी चीज़ लिख के और भेज सकते हैं, है ना। Spoken form, all type of meeting form, home visit, office call, telephone, drama, ये सब चीज़ स्पोकन फॉर्म में आता है। स्पोकन का मतलब क्या है, आपको बोलना है यहाँ पर ना, तो सभी टाइप का मीटिंग फॉर्म में बोल सकते हो तुम लोग, आपको वहाँ पर स्पोकन फॉर्म में क्या होगा, all type of meeting form, home visit, office call, telephone करके, मतलब स्पोकन का मतलब हम लोग बोल के कैसे समझा सकते हैं उनको, कॉल के माध्यम से, है ना, वीडियो कॉल कर सकते हो, ड्रामा भी दिखा सकते हैं आप इसमें, है ना, और मीटिंग कर सकते हैं, विजिट ऑफिस, ऑफिस में बुला सकते हो, घर में बुला सकते हो, ये सब स्पोकन फॉर्म। विजुअल फॉर्म में क्या होता है, result domestication, demonstration, result demonstration method, demonstration और exhibition, TV, telecast, film, drama, internet, ये सब विजुअल फॉर्म होगा। On the basis of function, कार्य के आधार पर, तो कार्य के आधार पर क्या होता है, टेलिंग होता है। टेलिंग मतलब क्या होता है, लेक्चर, मीटिंग, फॉर्म, ये home visit, extension talk, radio talk, है ना, एक्सटेंशन टॉक, रेडियो टॉक, टेलिंग हो गया। शोइंग मतलब दिखाना होता है तो मेसन पिक्चर दिखा सकते हो। इरिगेशन होता है, टूर डेमोन्स्ट्रेशन हो गया, इंटरनेट हो गया, ये सब चीज़। डूइंग मतलब क्या होता है, practical workshop, method, result, demonstration and do it yourself, ठीक है। उसका क्या होता है, difference, difference between rural, rural, tribal. अब यहाँ पर आपको अंतर देखने को मिल रहा है ना, रूरल, रूरल का मतलब क्या होता है, ग्रामीण, और ट्राइबल, ट्राइबल का मतलब क्या होता है, जनजातीय, और अर्बन, अर्बन का मतलब क्या होता है, शहरी, कम्युनिटी मतलब समुदाय। तो ग्रामीण समुदाय, जनजातीय समुदाय और शहरी समुदाय के बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं नेचर ऑफ इन्वायरमेंट पर, पर्यावरण के बारे में बात करेंगे तो आरसी के सदस्य नेचर से आपस में जुड़े हुए होते हैं। आरसी मतलब <laughs> गाड़ी का आरसी, आरसी <laughs> का मतलब क्या होता है, रूरल कम्युनिटी, है ना, मतलब ग्रामीण सभ्यता, ग्रामीण समुदाय। तो ग्रामीण समुदाय के लोग कहते हैं प्रकृति से जुड़े हुए होते हैं। कैसे समझ में आएगा आपको कि प्रकृति से जुड़े होते हैं? ये लोग काम ही करते हैं उस टाइप का ना, खुले मैदान में काम करते हैं तो प्रकृति से जुड़े रहते हैं। खेत बाड़ी में अच्छे से इनका संपर्क रहता है, आंधी तूफान पानी बरसात सब में लोग झेल के काम करते हैं। शहर के लोग तो घर के अंदर रहते हैं, बहुतों को तो शहर में पता नहीं चलता है कि धूप है कि छाँव है, है ना, अंदर अंदर में काम करते करते। तो ये रूरल कम्युनिटी। ट्राइबल कम्युनिटी में होता है टीसी, क्या बोलेंगे, ट्रांसफर सर्टिफिकेट। टीसी मतलब ट्राइबल कम्युनिटी, है ना, तो इसको क्या बोलेंगे, सिविलाइज्ड वर्ल्ड से कोसों दूर रहते हैं। यह ज़्यादातर अपना जीवन।